दोस्तों किया आपको पता है कि इनसानों द्वारा बनाई गई सबसे महगी चीज़ क्या है अगर नहीं तो मैं आपको पता दूँ कि इनसानों द्वारा बनाई गई सबसे महगी चीज़ है International Space Station तो इस वीडियो में मैं International Space Station के ही बारे में कुछ बहुत ही इंट्रेस्टिंग और एक्साइटिंग फैक्स बताने वाला हूँ तो वीडियो को बिना स्कीब किये लाश्ट तक देखते रहेगा क्योंकि आज की वीडियो बहुत ही दिल्चस्प होने वाली है हेलो वाटसब गाईज स्वागात है आपका हमारे चैनल सेलेच्चिल फैक्स में तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके साथ वाले बेल आइकन को अल पर सेलेक्ट कर लिजिए ताकि आप ऐसे ही इमेजिंग वीडियो को मिस ना करें तो बीन टाइम वेस्ट किये चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं इंटरनेशनल स्पेस इस्टेशन इंसानों द्वारा बनाएगे सबसे महंगी चीजें जिस पर कुल 160 अरब डॉलर का खर्च आया था इतनी रकम 11 लाख करोड से भी जादा है आपको यह जानकर बहुत हैरानी होगी कि इतनी रकम से 1500 से भी जादा तार्जमहल बनाया सकते हैं इंटरनेशनल स्पेस इस्टेशन 27,600 किलोमेटर प्रते घंटे की स्पीड से पृत्वी का चक्कर लगाता रहता है इस तरह से यह हर 92 मिनट में पृत्वी का एक चक्कर पूरा कर लेता है और एक दिन में पृत्वी के साढ़े 15 चक्कर लगा लेता है जिससे इस पर मौझूद बेग्यानिक एक दिन में 15 बार सुर्यास्त और सुर्युदय देखते हैं इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पृत्वी की कच्छा में 330 से 435 किलो मेटर की उचाई पर रहता है इतनी कम उचाई की वज़े से ये कई बार नंगी आँखों से भी देखा जा सकता है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन का वज़न 4,19,455 किलोग्राम है इस तरह सिया मानाव द्वारां तरिक्ष में भेजी गई सबसे भारी वस्तू भी है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को 20 नमबर 1998 को लॉंच किया गया था यहाँ चौकाने वाली बात यह है कि इसके हिस्सों को 136 उडानों के जर्ये भेजा गया था इसके हिस्सों को वेज्ञानिकों ने स्पेस में ही जोडा था इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की लंबाई 72.8 मीटर चौडाई 108.5 मीटर और उंचाई 20 मीटर है इसमें 6 बेडरूम से भी ज़्यादा रहने लाइक जगा है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में दो बाथरूम और एक जिम भी है जिम में कसरत करके वेज्ञानिक अपने सरीर को फिट रहते हैं क्योंकि अंतरिक्ष में काफी समय रहने से उनका सरीर पर बुरा प्रभाव पड़ता है इसमें वेज्ञानिकों को एक दिन में कम से कम दो घंटे तक जिम करना पड़ता है आपको सायद ही पता होगा कि कलपना चावला और उनके साथियों की मौत जिस अंतरिक्ष शान से धर्ती पर उतरते समय विस्फोर्ट के कारड़ हुई थी वो इंटरनेशनल स्पेस इस्टेशन से ही लौट रहा था आपको यह जान कर हैरान ही होगी कि इंटरनेशनल स्पेस इस्टेशन पर पत्तेदार सलाद भी सफलता पुर्वक उगाया जा चुका है ISS पर मौझूद वैग्यानिकों ने इसे आधा खा लिया था और आधा सुदक्षित रख लिया था ताकि पृत्वी पर ले जाकर इसे वैग्यानिक विस्टेशन किया जा सके इंटरनेशनल स्पेस इस्टेशन को पहले साल 2011 तक स्पेस में रखने की बात की गए थी लेकिन एक करार के बाद यह तैक किया गया कि इसका इस्तेमाल साल 2020 तक किया जाएगा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब में दोस्तों के पास सेर कर दीजिएगा तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में और फी अधर इंट्रेस्टिंग फ्रेक्ट के साथ